हे एवरीवन, आज की वीडियो में हम समझेंगे कि क्या एज एन accountant आप job में, मैं प्रैक्टिस में नहीं कह रहा हूँ, प्रैक्टिस में तो मैं ऑलरेडी बहुत बार आपको बता चुका हूँ कि स्टूडेंट्स इससे भी कहीं ज़्यादा अर्न कर रहे हैं, बट क्या job में आप 12 लाख या उससे ज़्यादा अर्न कर सकते हो अगर आप सीए नहीं हो या आपके पास कोई हाई एंड क्वालिफिकेशन या डिग्री नहीं है, तो भी क्या आप 12 लाख या उससे ज़्यादा एज एन accountant अर्न कर सकते हो? क्योंकि नॉर्मली होता क्या है ना कि जब हम ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन या इस तरीके की किसी क्वालिफिकेशन के बाद job के लिए अप्लाई करते हैं तो नॉर्मली हमें 10, 15 या 20,000 रुपीज़ पर मंथ वाली job मिल रही होती है। यानी कि अगर मैं पूरे एनुअल पैकेज भी कह दूं तो वो बहुत ज़्यादा क्या हो गया, ढाई तीन लाख रुपए का पैकेज वहाँ पे मिल रहा होता है। तो क्या 12 लाख का पॉसिबल है? है तो कैसे पॉसिबल है, उस चीज़ के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो इस वीडियो में हम उन्हीं सारी चीज़ों के बारे में देखेंगे कि कैसे आप अपनी salary को 12 लाख तक ले जा सकते हो। मैं CA Piyush Gupta, अगर मैं आपको कोई इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ तो आप ट्रस्ट कर सकते हो कि वो चीज़ें सही होंगी, क्योंकि 2 लाख प्लस स्टूडेंट्स को गाइड कर चुका हूँ इन सारी चीज़ों के बारे में, और उनमें से मेजर ऑफ द स्टूडेंट्स जो हैं वो एक बहुत अच्छी अर्निंग आज कर रहे हैं। कुछ job में हैं, कुछ प्रैक्टिस में, अलग-अलग सोर्सेज से वो अर्न कर रहे हैं। और मुझे इंडस्ट्री के बारे में भी अच्छी इतनी नॉलेज तो एटलीस्ट है कि आप ट्रस्ट कर सकते हो कि वो इन्फॉर्मेशन जो शेयर कर रहा हूँ वो रेलेवेंट रहेगी। आगे स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। आपको पता है कि हमारे 25 Certificate Courses रहते हैं जो बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक है, return filing, registration and all things जो उनके नियर बाय होती है। तो वो कोर्सेज अभी बहुत हैवी डिस्काउंट पे अवेलेबल हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जो फाइनेंशियली इतने स्ट्रांग नहीं है और फुल फीस प्रोवाइड नहीं कर पाएंगे। तो आप ज्वाइन कर सकते हो जस्ट 400 रुपीज़ पर सब्जेक्ट के अराउंड फीस पे। तो ये 25 कोर्सेज आप ज्वाइन कर सकते हो और इन कोर्सेज को करने के बाद स्टूडेंट्स 50,000 से ज़्यादा अर्न कर रहे हैं। इनफैक्ट कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो 2 लाख 3 लाख रुपए महीना भी अर्न कर रहे हैं। और अगर आपको लगता है कि इतना प्रैक्टिकली कैसे पॉसिबल है तो ऐप डाउनलोड करिए, कोर्स के अंदर फ्री वीडियोस भी हैं, आप पहले उनको चेक करिए और समझिए कि कैसे अर्निंग का स्कोप इतना ज़्यादा इसमें एग्जिस्ट करता है। और इसके अंदर आपको GST, income tax, Tally, ERP nine, Tally Prime, audit, loan, financial account, इस तरीके के सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। तो अगर आप चाहते हो कि एक chartered accountant से एक्सपर्टाइज लेवल लेना चाहते हो और सीखना चाहते हो प्रैक्टिकली, तो इस अपॉर्चुनिटी को मिस बिल्कुल भी मत करना। सबसे पहले रियलिटी चेक देखते हैं कि एक्चुअल में मतलब है कैसे। अगर आप 12 लाख पैकेज पे जाने का प्लान कर भी रहे हो तो कैसे क्या चीज़ें वर्क कर रही हैं। सबसे पहले ये चीज़ ये है कि अगर मैं सीए की भी बात करता हूँ, एज अ chartered accountant अगर अप्लाई करते हैं किसी job में, तो एज अ fresher नॉर्मली नौ दस लाख का पैकेज मिलता है। और ये ऐसा नहीं है कि हर किसी को इतना मिलता है, किसी को कम किसी को ज़्यादा मिलता है। बट एक जनरल अगर मैं बात करता हूँ तो वो डिपेंड करता है 9 टू 10 लाख। लोकेशन पे भी मैटर करता है। ये नॉर्मली मेट्रो सिटीज़ का पैकेज मैं बता रहा हूँ। अगर सिटी थोड़ी टीयर 2 टीयर 3 यानी कि छोटी लोकेशन शहर है तो वहाँ पे ये salary आपकी कम हो सकती है, ठीक है।
तो उसके हिसाब से अगर हम देखें कि अगर सीए को एज अ fresher 9-10 लाख का पैकेज मिल रहा है तो 12 लाख का पैकेज अगर बिना सीए बने या बिना इस तरीके की डिग्री हुए बहुत चैलेंजिंग हमें <laughs> डेफिनेटली लग रहा है। तो अच्छा, इसके लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि 12 लाख की अगर आपको job चाहिए एज एन accountant तो ये तभी पॉसिबल है जब आप सीनियर लेवल पे वर्क करोगे। तो उसके लिए दो ऑप्शन है, या तो आप आज 3 लाख की job से स्टार्ट करो और धीरे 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 12 लाख तक पहुंच जाओ, जिसके लिए मुझे लगता है कि और कुछ नहीं, एक नॉर्मल पार्ट पे डिपेंड करता है case to case, but generally अगर मैं कहूँ तो आपको 9-10 साल लग जाने चाहिए, ठीक है, और 2-3 साल ऊपर नीचे वो टाइम, तो इतना टाइम लग जाएगा। या दूसरी चीज़ है कि आप स्टार्टिंग में ही सीनियर पोजीशन पे ज्वाइन कर लो, तो उसके लिए मुझे लगता है आपको बेटर रहेगा <laughs> क्योंकि उससे आपके 9-10 साल बच रहे होंगे। 9-10 साल में तो आपका पैकेज कहीं और पहुंच गया होगा। सबसे पहले अगर मैं इसमें बात कहता हूं तो वो है कि आपको नेटवर्क्स और कनेक्शंस पे वर्क करना चाहिए। नेटवर्क और कनेक्शन में मतलब प्रोफेशनल कनेक्शंस आपको बनाने चाहिए। दोस्ती यारी आपकी चल रही है वो, लेकिन प्रोफेशनली आपको हेल्प नहीं करेगी, आपकी job में आपकी अर्निंग में ज़्यादा हेल्प नहीं होगी उससे। बट आपको क्या चाहिए कि ऐसे लोगों से अपने कनेक्शंस बनाओ, प्रोफेशनल कनेक्शंस, जो ऑलरेडी किसी अच्छी पोस्ट पे हैं या कहीं वर्क कर रहे हैं, अलग-अलग कंपनीज में कर रहे हैं। इसके लिए अलग-अलग तरीके हैं, क्यों करना है वो भी मैं बताता हूँ। इंडस्ट्री इवेंट्स होते हैं, कभी-कभी आप देखोगे कि आपके लोकेलिटी में भी अगर हो सकता है तो वहाँ पे अलग इवेंट्स हो रहे हैं जहाँ पे अलग-अलग कंपनीज के एम्प्लॉयज़ आ रहे हैं या कंपनी के ऑनर्स आ रहे हैं, ट्रेड फेयर वगैरह, इस तरीके से अलग-अलग इवेंट्स होते हैं। अगर तो आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपकी सिटी में नहीं हो रही है तो नियर बाय सिटी में आप कर सकते हो, या आपका टारगेट है किसी पर्टिकुलर सिटी में job पाना तो आप उस सिटी में कर सकते हो। मान के चलिए कि let's say I am from Haridwar, मेरा टारगेट है कि मुझे दिल्ली में job Required है, तो फिर मैं दिल्ली में इवेंट्स देखूंगा और दिल्ली में जो इस तरीके के इवेंट्स होंगे वहाँ पे मैं उनको ज्वाइन करूंगा। हाँ, ऑब्वियसली मैनेज करना एक हेक्टिक वर्क होगा, मेरी आने जाने में ट्रैवलिंग कॉस्ट भी इंक्लूड हो रही होगी, बट लॉन्ग टर्म बेनिफिट के लिए शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है। दूसरा, घर बैठे करने का तरीका है Linkedin. Linkedin पे आप कनेक्शंस बिल्डअप करें, और कनेक्शंस का मतलब ये नहीं कि फ्रेंड रिक्वेस्ट उनको भेज दिए, अपने उनका एक्सेप्ट हो गया, बात खत्म हो गई। नहीं, आप उनके साथ इंटरेक्ट करते रहिए। अब इंटरेक्ट करने का आपको प्रॉपर तरीका आना चाहिए, उसके लिए आप अलग-अलग Youtube पे या अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पे वीडियोस देख सकते हो कि Linkedin पे कनेक्शंस कैसे स्ट्रांगली उनको बिल्डअप करें। सिंपल टिप्स मैं बताऊं तो अगर वो कुछ पोस्ट कर रहे हैं तो आप उस पर प्रॉपर कमेंट करो। अगर आपको कुछ लगता है किसी ने कुछ हेल्प मांगी है तो आप उनको रिप्लाई करो, उनकी हेल्प कर सकते हो। तो इस तरीके से आप करोगे तो ओवर the time आपके कनेक्शंस बिल्डअप होंगे, लोग आपको जानने लगेंगे, एक पर्सनली टच होंगे। कल को अगर जरूरत पड़ती है तो आप उनकी और वो आपकी एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं। न्यू अपॉर्चुनिटीज़ में सिर्फ यही चीज़ है कि अगर आपकी अपॉर्चुनिटीज़ आपको पता है, आ, मतलब आप एक कनेक्शन बनाते हैं तो कल को आपको job फाइंड आउट करना ईजी होता है और आपको एक बेटर job मिल पाती है। और वहाँ पे क्योंकि वो वाला सामने वाला पर्सन आपको पर्सनली जानता है तो आपकी वैल्यू ज़्यादा करता है और इसलिए आपके लिए जॉब अटेंड करना ईजी हो जाता है। आपका जो इंटरव्यू का कंपटीशन वगैरह होता है वो लगभग कई बार ख़त्म भी हो जाता है। अगर डायरेक्टली ऑनर से आप जानते हैं और वो आप पे भरोसा करते हैं तो वो पैकेज भी आपको अच्छा ऑफर कर देते हैं। तो यहाँ पे ना आपके लिए ग्रोथ बहुत फास्ट हो जाती है। सेकंड होता है कि जो चीज़ डिमांड में चल रही है आप उसको सीखो और उसमें स्पेशलाइज हो जाओ। आप एक चीज़ सिंपल सी चीज़ समझो, आप क्या मार्केट में परचेज करोगे? आप मार्केट में वो परचेज करोगे ना जो आज ट्रेंड में है, उसके लिए आप एक्स्ट्रा पैसे भी पे करने के लिए रेडी होंगे ना। पुरानी चीज़ों को आप परचेज करोगे क्या? नहीं करोगे। क्लियर है? अगर मैं टीवी की ही बात करता हूँ तो आप आज क्या प्रेफर करोगे? एलईडी टीवी लोगे, उसमें ओलेड लोगे, क्यूलेड लोगे, या जो भी एडवांस टेक्नोलॉजी आ रही है आप उसको इन्वेस्ट करने का उसमें ट्राई करोगे और उसके लिए आप बहुत बड़ी अमाउंट भी पे करने के लिए रेडी हो जाते हो। अगर कोई आपको कहे कि सीआरटी टीवी है वो ले लो, मतलब जो पहले पुराने बड़े बल्कि डब्बे वाले <laughs> आया करते थे, कोई आपको कहता है कि ऐसा है ना देखो एलईडी वाला जो टीवी आप देख रहे हो ना वो सेम साइज में, मैं एक रफली ऐसा कहता हूँ कि वो बीस हज़ार का है, मैं आपको पाँच हज़ार में सीआरटी दे दूंगा, आप तब भी नहीं लोगे। क्यों? वो आउट ऑफ द ट्रेंड हो गया है, वो आज उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। तो अगर आपने सोचा है कि मैंने तो सीख लिया, बीकॉम कर ली, एमकॉम कर ली, एमबीए कर लिया, अच्छे कॉलेज से कर लिया और मेरा तो हो गया काम, आप गलत हो। ट्राई करके देख लो, अपने सीनियर से बात कर लो, इतने में आपको कभी भी अच्छा पैकेज नहीं मिलेगा। जो भी ट्रेंडिंग है उसकी आपको नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मार्केट में कंपनी को आपकी डिग्री से कोई मतलब नहीं है, वो केवल उनके लिए कागज़ है। उनको मैटर करता है कि आपके पास नॉलेज क्या है, आप उनके लिए कितना काम कर सकते हो, उसी हिसाब से salary आपकी मैटर करती है। अगर आप उनको एक लाख का काम करके दे रहे हो महीने का तो वो आपको दस हज़ार रुपये देंगे, अगर आप उनको दस लाख का काम करके दे रहे हो तो वो आपको एक लाख रुपये भी देंगे। ठीक है? तो क्योंकि ऑनर को क्या चाहिए, ऐसा नहीं है कि एक लाख का काम करके दिया तो एक लाख ही आपको पे कर दिया, वो वहाँ फिर आपको हायर ही कर रहे हैं, उनको प्रॉफिट कमाना है ना। तो इस तरीके का काम होता है। तो जितना बड़े लेवल का आप काम करोगे, इसीलिए तो आप समझो ना जो बड़े लेवल पे मैनेजर होते हैं उनको salary क्यों पे एक्स्ट्रा करी जाती है, क्योंकि वो बड़े लेवल की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे होते हैं, वो ज़्यादा प्रॉफिट करा रहे होते हैं कंपनी का, तो उनको पैकेज भी ज़्यादा दिया जाता है। तो उस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। आज के टाइम पे मैं अगर बात करता हूँ कि जो ट्रेंड पिछले चार पाँच साल से चल रहा है और आने वाले दस पंद्रह साल तक बहुत अच्छा रहने वाला है, that is G S T, goods and services tax. अगर आज के टाइम पे आप वैट, सी एस टी, एक्साइज सीख रहे हो तो उसका कोई मतलब नहीं बनता है, एक्सेप्ट वो एक दो जगह जहाँ अप्लाई होता है, सिर्फ उसी किसी इंडस्ट्री में आप काम करो, that's a different thing. Otherwise 99.99% places पे आपको जीएसटी की नॉलेज होनी चाहिए। और जीएसटी में ही सिर्फ इतना नहीं होता है रिटर्न फाइलिंग सीख लिया हो गया काम, नहीं, जीएसटी रिटर्न फाइलिंग करना बच्चों का काम होता है। मेन इंपॉर्टेंट है उसके पीछे के रूल्स रेगुलेशंस को पता होना, क्योंकि एक्चुअल रिटर्न फाइलिंग उसी के बाद है, उससे पहले तो डेटा एंट्री का काम है। जब तक आपको पूरे रूल्स रेगुलेशंस नहीं पता, टैक्स प्लानिंग नहीं पता कैसे करते हो, तो आप अपने आप को हाई salary के लिए एलिजिबल नहीं कह सकते हो। सेम बात है income टैक्स में। income टैक्स में आपको सारी चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। जैसे मैं इन दोनों में आपको बताऊँ तो प्लेस ऑफ सप्लाई हो गया, टाइम ऑफ सप्लाई हो गया, आरसीएम कब होता है, ब्लॉक क्रेडिट कब होता है, कब हम आईटीसी ले पाएंगे, नहीं ले पाएंगे, कैसे टैक्स प्लानिंग करनी है, कैसे टैक्स बचाना है, या income टैक्स में भी कहूँ फाइव हेड्स ऑफ income क्या है, डिडक्शंस कैसे क्लेम करनी है, पीजीपीपी में 44 एडी में क्या होना है, या इस तरीके के जो ऑडिट होना है तो कब होना है, कैसे होना है, सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। सिमिलरली टैक्सल, टैली एक्सेल हो गया और एक ऑडिट हो गया। ऑडिट की नॉलेज भी होना बहुत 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 ज़्यादा जरूरी है। बहुत सारे ऑडिट ऐसे होते हैं जो आप बिना सीए बने भी कर सकते हो। कंपनी में अगर आप वर्क कर रहे हो तो वहाँ पे आपको ऑडिट नहीं करना है, लेकिन ऑडिट का काम आपको इनडायरेक्टली बहुत सारा हैंडल करना होगा, क्योंकि जो सीए कर रहे होंगे वहाँ पे आपको उनको रिपोर्ट देनी पड़ती है। तो वहाँ पे ऑडिट की नॉलेज अगर आपको है तो कंपनी आपसे रियली बहुत ज़्यादा इंप्रेस होगी और एक अच्छा पैकेज आपको ऑफर करेगी, क्योंकि ये सारी स्किल्स ना बहुत कम लोगों के पास होती हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से अब आपको पता ही होगा, इतने टाइम से फॉलो कर रहे हो, तो जो 25 कोर्सेज जैसे हम प्रोवाइड करते हैं सिर्फ टैक्सेशन accounting फील्ड से रिलेटेड, तो वहाँ पे उनको करने के बाद स्टूडेंट लैक्स में क्यों अर्न कर पा रहे हैं, job में भी उनको बहुत अच्छा पैकेज क्यों मिल पा रहा है, जो नॉर्मली उस, उनके बिना मिल रहा होता है उससे 3-4 गुना ज़्यादा मिल रहा होता है। मतलब ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जो चालीस पचास हज़ार एज अ fresher भी ज्वाइन कर रहे हैं कंपनी में, job में। तो उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न है जब उनके पास इतनी नॉलेज होगी तो कंपनी अपने आप हायर करेगी। आप सिंपल सा एक क्वेश्चन का आप बताओ, एक job है, एक वैकेंसी है, उस वैकेंसी पर हज़ार लोगों ने अप्लाई किया, सबके पास एक एक डिग्री है, जैसे किसी ने बीकॉम किया है, एमबीए किया है, इस तरह से किया, नॉर्मल कॉलेज से किया है, या एक दो छोटे मोटे उन्होंने सर्टिफिकेट कोर्स कर लिए। आपके पास 25 सब्जेक्ट की एक्सपर्ट नॉलेज है, प्रैक्टिकल नॉलेज है, आपके पास 16 सर्टिफिकेट्स हैं साइन बाय ए सी, क्योंकि कोई भी सी है उसको इस फील्ड का एक्सपर्ट माना जाता है। आपके पास 15 बैजेस है, इस तरीके से है। तो job कंपनी आपको किसको देगी? ऑब्वियसली आपको देगी ना। तो सिंपल है, मतलब इसका आंसर आपको भी पता है, बस ऑप्ट करने वाली चीज है। <laughs> तो स्टूडेंट तब भी क्या करते हैं, सोचते हैं बिना कुछ करे उन्हें सब कुछ मिल जाए। ऐसा नहीं होता है। ये दुनिया में आपको कुछ पाना है तो उसके लिए कुछ देना पड़ेगा। यहाँ पे क्या है, आपको अपना टाइम, अपने एफर्ट्स देना होगा, उससे स्किल्स गेन करोगे तभी आपको salary मिलेगी। कंपनी को काम करके देना होगा, हाई लेवल वर्क करके देना होगा, तभी आपकी income जनरेट होगी। कंटिन्यूस लर्निंग आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सर्टिफिकेशन, आप जो भी फील्ड में आपको job है, अगर आप accountant नहीं हो, किसी और भी फील्ड में काम कर रहे हो, आप सॉफ्टवेयर डेवलपर हो, तो उसमें अपनी स्किल्स को अपग्रेड करते रहो। टाइम टू टाइम चीज़ें चेंज होती हैं, उसके हिसाब से करते रहो। आप पुराने लोग क्यों job से जल्दी निकाल दिए जाते हैं? क्योंकि अक्सर वो क्या करते हैं, अपने आप को अपग्रेड नहीं करते हैं। नए लोग आते हैं, वो नई टेक्नोलॉजी सीख के, नई चीज़ें सीख के आते हैं और वो अच्छे से काम कर जाते हैं, उनको salary पैकेज अच्छे से मिलता है। सर्टिफिकेट्स वगैरह आप लो, क्योंकि सर्टिफिकेट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आपका रेज्यूमे किसी के पास जा रहा होता है ना, तो तब तक पर्सन, कंपनी जो है वो आपको पर्सनली जानती नहीं है, आपके इंटरव्यू में अभी तक बात नहीं हुई, आपकी नॉलेज उनको नहीं पता है। वहाँ पे जब सर्टिफिकेट्स अटैच होंगे या उसके बारे में मेंशन होगा ना, तो उसी से एक इंप्रेशन क्रिएट होता है। आपने मान के चलो कि आपके पास 16 सर्टिफिकेट है, वहाँ पे आपने लिखा मेरे पास 16 सर्टिफिकेशन कोर्सेज हैं, ये ये हैं चार्टर्ड अकाउंटेंसी से, अपने आप ही इंप्रेशन क्रिएट होगा ना।
वहाँ पे बाकी सबसे अरे ये पर्सन है मतलब अच्छा इसके पास सिक्सटीन कोर्सेज हैं सर्टिफिकेशन अच्छा उसको जीएसटी भी आता है इनकम टैक्स भी आता है इसको तो एक बार बुलाना चाहिए इनको तो एक बार इंटरव्यू में बुलाना के देखना चाहिए। ऑब्वियसली आपके इंटरव्यू में कॉलिंग के चांसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगे। रिक्रूटर को इंप्रेशन अपने आप क्रिएट होगा। और दूसरी चीज़ क्या है, अगर आप इंटरव्यू में कर भी रहे हो, हैंडल कर रहे हो, काम होके आराम से स्माइलिंग फेस के साथ इंटरव्यू से कॉन्फिडेंट के साथ बात करो, कुछ नहीं आता है क्लियरली कहो कि सर इसका रिप्लाई मुझे नहीं पता है, आप मुझसे या उसके ऑल अराउंड आप बता दो कि मुझे ये तो नहीं आता है बट मुझे ये आता है, ठीक है। लेट्स से मैं एक रफली ऐसी बोल दिया, लेट्स से आपको G S T R three भी नहीं आती है, ठीक है, रिटर्न फाइलिंग में मैंने एक सिंपल सी चीज़ बोल दी, वैसे तो सिंपल चीज़ है, हर किसी को जब कोर्स सीख ही रहे होते तो आती है। अगर आपको थ्री बी नहीं आती है तो आपको कि सर मैंने ना एक्चुअली थ्री बी पे वर्क नहीं किया है बट मुझे ना आर वन का आता है और मैंने थोड़ा सा सुना है कि सिमिलर सी होती है, तो मैं अगर रिक्वायरमेंट यहाँ पे आपकी कंपनी में रिक्वायरमेंट है तो कोई दिक्कत नहीं, मैं उसको एक बार स्टडी कर लूँगा। आपने ना आते हुए भी क्वेश्चन का आंसर सामने वाले को इम्प्रेस किया है, आपने बातों को थोड़ा सा टर्न किया है, तो ये चीज़ें मैटर करती हैं। प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस लो, मैं बार बार कहूँगा, चाहे वो आप इंटर्नशिप के थ्रू ले रहे हो, सर्टिफिकेशन के थ्रू ले रहे हो, पार्ट टाइम जॉब के थ्रू ले रहे हो या रियल वर्ल्ड सिनेरियोज के थ्रू ले रहे हो, प्रैक्टिकल एक्सपोजर आपका होना जरूरी है। बट बिना नॉलेज के आप एक चैलेंज जरूर आएगा कि सीए फर्म में आप सोच रहे हो, मैं बार बार हर वीडियो में कहता हूँ, सीए फर्म में अगर आप बिना नॉलेज के जा रहे हो तो वहाँ पे मैक्सिमम मैक्सिमम चांसेस हैं, एक्सेप्शनल केस हमेशा हो सकता है, मैक्सिमम चांसेस हैं कि आपको ज़्यादा कुछ सीखने को नहीं मिलेगा जब तक कि आप आ, पहले से सीख के नहीं जाओगे। वो हज़ार रुपये में आप काम करते, ठीक है। इम्प्रूव योर स्किल्स, वही स्किल्स में अब क्या कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलप करो, क्योंकि आपके पास सारी नॉलेज हो गई, मैं कह रहा हूँ आपके पास जीएसटी की बहुत अच्छे से नॉलेज है, आपके पास इनकम टैक्स की बहुत अच्छे से नॉलेज है, सब कुछ आपको बहुत अच्छे से आता है, बट उसके अलावा भी इंपॉर्टेंट क्या है, कम्युनिकेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने इंटरव्यू का भी एग्जांपल दिया ना, तो ये स्किल्स कैसी कम्युनिकेशन स्किल्स है। लीडरशिप स्किल्स होनी चाहिए, क्योंकि जब अगर आपको सीनियर लेवल पे जाना है तो सीनियर लेवल के लिए आपको जूनियर लेवल के लोगों को अपने अंडर में मतलब लोगों को मैनेज करना होगा, तो वहाँ लीडरशिप की स्किल्स भी आपके पास होनी चाहिए। क्या ये सब पहले से आ सकती है? हाँ, थोड़ा सा आप सीख सकते हो, बट ओवर द टाइम ये प्रैक्टिस के साथ आती है। जब आप जॉब पे जाएंगे, लोगों को हैंडल करेंगे, क्योंकि कितना कुछ भी सीख लो, लोगों का हैंडल करना पर्सन टू पर्सन मैटर करता है और उसको आपको थोड़ा सा मैनेज करना आना चाहिए। प्रॉब्लम सॉल्विंग आपकी एक अंदर से टैलेंट होना चाहिए कि मैं हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता हूँ। जैसे मैंने थ्री बी का एग्जांपल दिया, आपको थ्री बी नहीं आती थी, बट आपने क्या शो किया कि सर मुझे आती नहीं है लेकिन मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दूंगा, मैं मेहनत करने के लिए रेडी हूँ। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स आपके अ, क्या कहूँगा मैं इसको, एक अंदर से ना प्रॉब्लम से जुनून होना चाहिए, <laughs> सही वर्ड मैं कह सकता हूँ, जुनून होना चाहिए। जो अचीवमेंट्स हैं उसको अच्छे से दिखाओ। आपने आपके पास डिग्रीज हैं, सर्टिफिकेशंस हैं, या आपने क्लाइंट का वर्क किया है कि आपने कितने क्लाइंट हैंडल किए हैं, उन सारी चीज़ों को जहाँ जहाँ भी आप ऑनलाइन प्रेजेंट होते हो या ऑफलाइन प्रेजेंट होते हो, वहाँ वहाँ ट्राई करो उनको मैनेज मेंशन करने का। आप अपने सीवी में अच्छे से मेंशन करो, आप अपने Linkedin प्रोफाइल पे, Instagram पे हो, आपकी वेबसाइट है, आपका व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट आपने क्रिएट, हर जगह उनको मेंशन करो। क्या पता कौन पर्सन आपको कहाँ पे चेक कर रहा है। और हो सकता है कि एज ए फ्रेंड का फ्रेंड ने आपको कांटेक्ट किया और वो किसी कंपनी में एचआर है, उन्होंने व्हाट्सएप पे आपको कांटेक्ट किया, वो वहाँ पे व्हाट्सएप बिजनेस पे देखा, आपकी इन्फॉर्मेशन देखी, उन्होंने कहा अरे मेरे कंपनी में accountant की जरूरत थी, इसमें ये तो बहुत बढ़िया पर्सन है, इनके पास तो इतनी नॉलेज है, उन्होंने आपको कॉल करके हायर कर लिया। तो ये पूरा सिनेरियो ना, आप ये नहीं कह सकते हो कि कहाँ से क्या चीज़ आपको कल को काम आ जाए। अपनी तरफ से कोशिश करते चलो भाई, कोई रास्ता छोड़ना नहीं है। अगर क्या होगा, मैं आपने व्हाट्सएप बिजनेस प्रोफाइल अच्छे से क्रिएट करने में क्या आधा घंटा दे दिया ना, नहीं आया कोई वैल्यू मतलब इंटरव्यू पूरी लाइफ में कोई दिक्कत नहीं है ना, और अगर आ गया तो लाइफ बन गई, वो आधे घंटे आपके वसूल हो गए। तो ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं, ठीक है। अपने Linkedin प्रोफाइल को अपडेट करते रखो, डेमोन्स्ट्रेट वैल्यू जो वगैरह है, अपनी वैल्यू को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लेन करो कि आप कैसे सामने वाले को बेनिफिट ज़्यादा से ज़्यादा करा सकते हो। तो जब इंटरव्यू में भी अगर आप जा रहे हो तो सिर्फ एक क्वेश्चन का आंसर सिंपल दे देना एक अलग चीज़ होती है, और वहाँ पे एक्सप्लेन करना, अपने आप को डिफरेंशिएट कर पाना कि दूसरे से आप कैसे बेटर हो। अपनी एक्स्ट्रा तारीफें नहीं करनी है, बट एक सॉफ्ट स्किल्स के साथ सॉफ्टली उनको एक्सप्लेन करना कि सर let's say मुझे ऑडिट का काम आता है, जो ये नहीं कहना कि सर बाकी किसी को नहीं आता है मुझे आता है, नहीं सर मुझे ना ऑडिट की भी नॉलेज है। वो सामने वो कंपनी अपने आप इवेलुएट करेगी ना, अरे मेरे पास बाकी आए तो उनके पास तो नहीं थी। अब उनको बताओ, हो सकता है उनके माइंड में ना आया हो, आप उनको बताओ मुझे ऑडिट की नॉलेज है। जब कंपनी में क्या होगा उससे जैसे सीए को वर्क Required होगा ना, डॉक्यूमेंट्स Required होंगे, तो मुझे पता होगा, मैं डॉक्यूमेंट्स ईजिली उनको शेयर कर पाऊंगा। और उसमें कई बार क्या होता है कि बाई चांस कभी किसी से कुछ मिस आउट हो भी गया कोई चीज़ चेक करने से या किसी तरीके से, तो वहाँ पे हो अगर मेरी नॉलेज में होगा, मुझे पहले से पता होगा, तो मैं सही गाइड कर पाऊंगा। मुझे टैक्सेशन की नॉलेज है तो सीए के साथ साथ ना मैं भी आप उसमें एड ऑन आपको कर पाऊंगा और आपको इंटरनली बता पाऊंगा कि कैसे आप टैक्स सेव कर सकते हो। क्लाइंट अपने आप, जो कंपनी है वो अपने आप आपकी हेल्प मतलब अट्रैक्ट हो जाएगी ना, और अट्रैक्ट हुआ तो आपको हायर करेगी, और जब उसको फ़ायदा ज़्यादा दिखेगा तो salary भी ज़्यादा देगी। Salary स्मार्टली नेगोशिएट करो, इसके ऊपर मेरी एक पूरी वीडियो या तो आ गई ही होगी या आ जाएगी, ठीक है। तो चैनल पे आप देख लेना एक बार, नहीं आई है तो सब्सक्राइब कर लेना। नेक्स्ट वीडियो में बेल आइकन प्रेस कर लेना, क्योंकि इतने सारे चैनल्स के बीच में Youtube के मन करता है किसको दिखाना है किसको नहीं। बेल आइकन प्रेस करोगे तो फिर वो आपको दिख ही जाती है, पता चल जाता है। तो वहाँ पे आपको उस वीडियो के बारे में पता चल जाएगा, आप उसको फिर देख लेना कि salary कैसे नेगोशिएट करना है, क्योंकि कंपनी आपको कोशिश करेगी कम से कम salary देने का, और आपको कैसे ज़्यादा से ज़्यादा salary उनसे अ, लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ क्या है कि आप जो कंपनी ग्रो कर रही हैं आप उनको भी ज्वाइन कर सकते हो, जो अभी बड़ी कंपनी नहीं है बट आपको लगता है कल को ग्रो करेंगी तो आप उनको ज्वाइन कर सकते हो। प्रमोशन वगैरह के लिए और रूरल अप्रेजल के लिए आप वर्क कर सकते हो। तो मेन चीज़ें वही हैं जो मैंने बताया है। अगर आप ये स्लाइड चाहते होंगे तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, अगर डिस्क्रिप्शन में नहीं मिलता तो आप कमेंट कर देना, I will try my best ये स्लाइड्स पूरी मैं आपके साथ शेयर कर दूँ ताकि ये बाद में भी आपके काम आए। और डेफिनेटली इस वीडियो को शेयर करना, मैं बिल्कुल लास्ट में बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आप इस लेवल तक पहुँचे हो और अब भी सुन रहे हो तो आप सौ में से हार्डली टेन स्टूडेंट्स होंगे जो सीरियसली एक्ट करने वाले होते हैं। मैं ये चाहूँगा कि आप इसको शेयर करो सो that कि बाकी स्टूडेंट्स को भी इससे हेल्प मिल पाए, उनको पता चल पाए कि कॉमर्स फील्ड में कितना जान है और कितना स्कोप है।